शिव बाबा याद है ना? शिव बाबी नशा चाहिए तुम अभी ब्राह्मन सो देवता बनने वाले हो इसलिए दैवी गुण जरूर धारन करने हैं अगर डबल सिर्ताज बनना है तो बहुत अच्छे गुणवान बनो ऐसी कोई चीज स्वीकार नहीं करनी जिनका भोग देवी देवताओं को नहीं जो पवित्र हैं लास्ट में बाबा ने कहा एक बात कभी नहीं भूलना अगर पावन बनना है तो सिर्फ मुझे याद करो मैं आया हूं तुम्हारी आत्मा को साफ करने आत्मा पवित्र बन जाएगी तो फिर शरीर भी पवित्र मिलेगा तुम माताएं ही स्वर्ग का द्व खोलती हो इस सारी धर्ती को पवित्र बनाती हो इसलिए तो तुम्हारा गायन है वंदे मात्रम अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मेठे बच्चे शिरिमत पर अच्छे सर्विस्त करने वालों को ही राजाई की प्राइज मिलती है तुम बच्चे अभी बाप के मददगार बने हो इसलिए तुम्हें बहुत बड़ी प्राइज मिलती है प्राइजन बाप की ग्यान डान्स किन बच्चों के सम्मुख बहुत अच्छी होती है उत्तर जो ग्यान के शोकीन है जिन्हें योग का नशा है उनके सामने बाप की ग्यान डान्स बहुत अच्छी होती है नंबरवार स्टुडेंट हैं परन्तु ये वन्डरफुल स्कूल है कईयों में जरा भी ज्यान नहीं है सिर्फ भावना बैठी हुई है उस भावना के आधार पर भी वर्से के अधिकारी बन जाती है ओम श्यान्ती रुहानी बच्चों को रुहानी बाप समझाते हैं इसको कहा जाता है रुहानी ज्यान वह स्प्रीच्वल नौलेज स्प्रीच्वल नौलेज सिर्फ एक बाप में ही होती है और कोई भी मनोश्य मात्र में रुहानी नौलेज होती नहीं रुहानी नौलेज देने वाला ही एक है जिसको ज्ञान का सागर कहा जाता है हर एक मनोश्य में अपनी अपनी खूबी होती है न बैरिस्टर बैरिस्टर है, डोक्टर डोक्टर है हर एक ये ड्यूटी पार्ट अलग-अलग है हर एक की आत्मा को अपना अपना पार्ट मिला हुआ है और अविनाशी पाल्ट है, कितनी छोटी आत्मा है, वंडर है ना, गाते भी हैं, चमकता है ब्रिकुटी के बीच, यह भी गाया जाता है, निराकारी आत्मा का, यह शरीर है तक्त, है बहुत छोटी से बिंदी, और सब आत्माई एक्टर्स हैं, एक जनम के फीचर्स न मिले द दूसरे से, किसको भी पता नहीं है, कि हम पास्ट में क्या थे, फिर फ्यूचर में क्या होंगे, यह बाप ही संगम पर बैठ समझाते हैं, सुभे को तुम बच्चे याद की यात्रा में बैठते हो, तो उज्जाई हुई आत्मा प्रजलित होती रहती है, क्योंकि आत्मा मे बहुत जंक लगी हुई है, बाप सोनार का भी काम करते हैं, पति तात्माई, जिनमें खाद पड़ती है, उनको प्योर बनाते हैं, खाद पड़ती तो है ना, चांदी, तामभा, लोखा, अदी, नाम भी ऐसे हैं, गोल्डनेज, सिल्वरेज, सतो प्रधान, सतो, रजो, तम यह बातें और कोई भी मनश्य गुरू नहीं समझाएंगे, एक सत्गुरू ही समझाएंगे, सत्गुरू का अकाल तक्त कहते हैं ना, उस सत्गुरू को भी तक्त चाहिए ना, जैसे तुम आत्माउं को अपना अपना तक्त है, उनको भी तक्त लेना पड़ता है, कहते हैं, मैं कौन सा तक्त लेता हूं? यहे दुनिया में कोई को पता नहीं है. वह तो नेती-नेती कहते आए हैं. हम नहीं जानते हैं. तुम बच्चे भी समझते हो, पहले हम कुछ भी नहीं जानते थे. जो कुछ भी नहीं समझते हैं, उनको बेसमझ कहा जाता है. भारतवासी समझते ह हम बहुत समझदार थे विश्व का राज्य भाग्य हमारा था अब बेसमझ बन पड़े हैं बाप कहते हैं तुम शास्त रादी भल कुछ भी पड़े हो यह सब अब भूल जाओ सिर्फ एक बाप को याद करो ग्रस्त वहवार में भी भल रहो सन्यासियों के फोलोवर्स भी अपने अपने घर में रहते हैं कोई-कोई सच्चे फोलोवर्स होते हैं तो उनके साथ रहते हैं बाकी कोई कहां कोई कहां रहते हैं तो यह सब बातें बाप बैट समझाते हैं इसको कहा जाता है ग्यान की डांस योग तो है silence ज्यान की होती है dance योग में तो बिलकुल शान्त रहना होता है dead silence कहते हैं न तिन मिनट dead silence परन्तु उसका भी अर्थ कोई जानते नहीं सन्यासी शान्ती के लिए जंगल में जाते हैं परन्तु वहां थोड़ी ही शान्ती मिल सकती है एक कहानी भी है रानी का हार गले में यह मिसाल है शान्ती के लिए बाप इस समय जो बाते समझाते हैं यह द्रिस्टांद फिर भक्ति मार्ग में चले आते हैं बाप इस समय पुरानी दुनिया को बदल नई दुनिया बनाते हैं तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाते हैं. यह तो तुम समझ सकते हो, बाकी एग दुनिया ही तमो प्रधान पतित है, क्योंकि सब विकारों से पैदा होते हैं, देवताएं तो विकार से पैदा नहीं होते। उनको कहा जाता है संपुल निर्विकारी दुनिया वाइसलेस वर्ल्ड अक्षर कहते हैं परन्तु उनका अर्थ नहीं समझते तुम ही पुझे सो पुजारी बने हो बाबा के लिए कभी ऐसे नहीं कहा जाता बाप कभी पुजारी बनते नहीं मनुष्य तो कणकण में परमात्मा कह देते हैं तब बाप कहते हैं भारत में जब जब ऐसी धर्म गलानी होती है वो लोग तो सिर्फ ऐसे ही श्लोक पढ़ लेते हैं अर्थ कुछ भी नहीं जानते वह समझते हैं शरीर ही पतित बनता है आत्मा नहीं बनती है बाप कहते हैं पहले आत्मा पतित बनी है तब शरीर भी पतित बना है सोने में ही खाद पड़ती है तो फिर जेवर भी ऐसा बनता है परन्तु वह सब है भक्ति मार्ग में बाप समझाते हैं हर एक में आत्मा विराजमान है कहा भी जाता है जीव आत्मा, जीव परमात्मा नहीं कहा जाता, महान आत्मा कहा जाता है, महान परमात्मा नहीं कहा जाता, आत्मा ही भिन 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 शरीर लेते पार्ट बजाती है, तो योग है बिलकुल साइलेंस, यह फिर है ग्यान डांस, बाप की ग्यान डांस भी उन्हो के आगे होगी जो शोकीन होगे बाप जानते हैं किस में कितना ग्यान है कितना उनमें योग का भी नशा है टीजर तो जानते होगे ना बाप भी जानते हैं कौन-कौन अच्छे गुणवान बच्चे हैं अच्छे-च्छे बच्चों का ही जहां तहां बुलावा होता है बच् अभी नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार बनती है। यह स्कूल अत्वा पाटशाला है ना। पाटशाला में हमेशा नंबरवार बैठते हैं। समझ सकते हैं। फलाना होश्यार है, यह मेडियम है, यहां तो यह बेहद का गलास है। इसमें किसको नंबरवार बेढ़ा नहीं सकतें। बाबा जानते हैं, हमारे सामने यहें जो बैठे हुए हैं, इनमें कुछ भी ग्यान नहीं है, सिर्फ भावना है, बाकी तो न ग्यान है, न याद है, इतना निश्चय है, यह बाबा है, इनसे हमको वर्सा लेना है वर्सा तो सबको मिलना है परन्तु राजाई में तो नमबरवार पद है जो बहुत अच्छी सर्विस करते हैं उनको तो बहुत अच्छी प्राइज मिलती है यहां सभी को प्राइज देते रहते हैं जो राये देते हैं माठा मारते हैं, उनको प्राईज मिल जाती है, अभी तुम जानते हो विश्व में सच्ची शान्ती कैसे हो, बाप ने कहा है, उनसे पूछो तो सही कि विश्व में शान्ती कब थी, कभी सुनी वन देखी है, किस प्रकार की शान्ती मांगते हो, कब थी? तुम प्रश्न पूछ सकते हो, क्योंकि तुम जानते हो जो प्रश्न पूछे और खुद न जानता हो तो उनको क्या कहेंगे? तुम अखबारों द्वारा पूछो कि किस प्रकार की शान्ती मांगते हो शान्ती धाम तो है जहां हम आत्माएं रहती है बाप कहते हैं एक तो शान्ती धाम को याद करो दूसरा सुख धाम को याद करो स्रुष्टी के चक्र का पूरा ज्यानना होने के कारण कितने गपोड़े आदी लगा दिये हैं तुम बच्चे जानते हो हम डबल सिर्ताज बनते हैं हम देवता थे अब फिर मनश्य बने हैं देवताओं को देवता कहा जाता है मनश्य नहीं क्योंकि दैवी गुणों वाले हैं न जिन में अवगुण हैं वह कहते हैं मुझ निर्गुन हारे में कोई गुण ना ही शास्त्रों में जो बातें सुनी हैं वह सिर्फ गाते रहते हैं अच्चतम केश्वम जैसे तोते को सिखलाया जाता है कहते हैं भाबा आकर हम सब को पावन बनाओ ब्रह्म लोक को वास्तों में दुनिया नहीं कहेंगे वहां तुम आत्माई रहती हो वास्तों में पार्ट बजाने की दुनिया यही है वह है शांति धाम बाब समझाते हैं मैं बैठ तुम बच्चों को अपना परीचे देता हूं मैं आता ही उसमें हूं जो अपने जन्मों को नहीं जानते यह भी अभी सुनते हैं मैं इनमें प्रवेश्ट करता हूं पुरानी पतित दुनिया रावन की दुनिया है जो नंबर वन पावन था वही फिर नंबर लास्ट पतित बना है उनको अपना रत बनाता हूं फर्स्ट सो लास्ट में आया है, फिर फर्स्ट में जाना है, चित्र में भी समझाया है, ब्रह्मा दवारा मैं आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करता हूं, ऐसे तो नहीं कहते हैं, देवी देवता धर्म में आता हूं, जिस शरीर में आकर बैठते हैं, वही फिर जाकर नारायन बनते हैं विष्णु कोई और नहीं है लक्ष्मी नारायन अथ्वा राधे क्रेश्न की जोड़ी कहो विष्णु कोन है यह भी कोई नहीं जानते हैं बाप कहते हैं मैं तुमको वेदों, शास्त्रों सब चित्रों आदी का राध समझाता हूं मैं जिसमें प्रवेश करता हूं वेह फिर यह बनते हैं प्रवरिती मार्ग है ना यह ब्रह्मा सरस्वती फिर वेह लक्ष्मी नारायन बनते हैं इनमें मैं प्रवेश कर ब्राह्मनों को ज्यान देता हूं तो यह ब्रह्मा भी सुनते हैं, यह फस्ट नंबर में सुनते हैं, यह है बड़ी नदी ब्रह्म पुत्रा, मेला भी सागर और ब्रह्म पुत्रा नदी पर लगता है, बड़ा मेला लगता है, जहां सागर और नदी का संगम होता है, मैं इसमें प्रवेश करता हूं, यह वह बन प्रण्ने में एक सेकिन लगबा है, साक्षात कार हो जाता है और जट निश्चे हो जाता है, मैं यह बनने वाला हूं, विश्व का मालिक बनने वाला हूं, तो यह गदाई क्या करेंगे, सब छोड़ दिया, तुमको भी पहले मालूम हुआ, बाबा आया हुआ है, यह दुनिय खत्म होने वाली है, तो जट भागे, बाबा ने नहीं भगाया, हाँ, भठी बननी थी, कहते हैं, क्रेश्न ने भगाया, अच्छा, क्रेश्न ने भगाया, तो पट्रानी बनाया ना, तो इस ग्यान से, विश्व के महराजा महरानी बनते हो, यह तो अच्छा ही है, इसमें गाली खाने की दरकार नहीं। फिर कहते हैं कलंक जब लगते हैं तब ही कलंगी धर बनते हैं। कलंक लगते हैं शिबाबा पर कितनी गलानी करते हैं। कहते हैं हम आत्मा सो पर्मात्मा, पर्मात्मा सो हम आत्मा। अब बाप समझाते हैं ऐसे है नहीं। हम आत्मा अभी सो ब्राह्मन है, ब्राह्मन है सबसे उंचकुल, इनको डैनेस्ट्री नहीं कहेंगे, डैनेस्ट्री अर्थात जिसमें राजाई होती है, यह तुम्हारा कुल है, है बहुत सहज, हम ब्राह्मन सो देवता बनने वाले हैं, इसलिए दैवी गुण जरूर धारन क करने हैं, सिग्रेट बीडी आदी का देवतां को भोग लगाते हूँ क्या, शिरिनात द्वारे में बहुत घी के माल ठाल बनते हैं, भोग इतना लगाते हैं, जो फिर दुकान लग जाती है, यात्री जाकर लेते हैं, मनोश्यों की बहुत भावना रहती है, सत्युग में त जो किसी चीज को खराब करें, ऐसी बिमारी आदी वहां होती नहीं, बड़े आदमियों के पास सफाई भी बहुत होती है, वहां तो ऐसी बाते ही नहीं होती, रोग आदी होते नहीं, यह सब बिमारियां द्वापर से निकलती हैं, बाप आकर तुमको एवर हेल्दी बनाते तुम पुरुशार्थ करते हो बाप को याद करने का, जिससे तुम एवर हेल्दी बनते हो, आयू भी बड़ी होती है, कल की बात है, डेड़ सो वर्ष आयू थी ना, अभी तो चालिस पेंतालिस वर्ष एवरेज है, क्योंकि वह योगी थे, यह भोगी है, तुम राज योगी राज रिशी हो, इसलिए तुम पवित्र हो, परंतु यह है, पुरुशोतम संगम युग, मास या वर्ष नहीं, बाप कहते हैं, मैं कल्प कल्प, पुरुशोतम संगम युगे युगे आता हूं, बाप रोज रोज समझाते रहते हैं, फिर भी कहते हैं, एक बात कभी नहीं भूलना, पावन बनना है, तो मुझे याद करो, अपने को आत्मा समझो, देह के सभी धर्म त्याग करो, अब तुमको वापिस जाना है, मैं आया हूं तुम्हारी आत्मा को साफ करने, जिससे फिर शरीर भी पवित्र मिलेगा, यहां तो विकार से पैदा होते हैं, आत्मा मिलेगी, तुम्हारा गायन है, वंदे मात्रम, तुम धर्ती को भी पवित्र बनाते हो, तुम माताएं स्वर्ग का द्वार खोलती हो, परंतु यह कोई नहीं जानता, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदेह बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया धारणा के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, आत्मा रूपी जोती को प्रजलित करने के लिए, सवेरे सवेरे याद की यात्रा में बैठना है, याद से ही जंक निकलेगी, आत्मा में जो खाद पड़ी है, वह याद से निकाल सच्चा सोना बनना है दूसरा, बाब से उच्च पद की प्राइज लेने के लिए, भावना के साथ साथ ग्यानवान और गुणवान भी बनना है, सर्विस करके दिखाना है आज का वर्दान चलन और चहरे से पवित्रता के शिंगार की जलक दिखाने वाले, शिंगारी मूर्त भव बाबा ने कहा, पवित्रता ब्राह्मन जीवन का शिंगार है हर समय पवित्रता के शिंगार की अनुभूती चहरे वचलन से ओरों को हो द्रेश्टी में, मुख में, हाथों में, पाउं में, सदा पवित्रता का शिंगार प्रत्यक्ष हो हर एक वर्णन करे कि इनके फीचेर्स से पवित्रता दिखाई देती है नैनों में पवित्रता की जलक है मुख पर पवित्रता की मुस्कृराहट है और कोई बात उन्हें नजर ना आए इसको ही कहते हैं पवित्रता के शिंगार से शिंगारी हुई मूरत स्लोगन व्यर्थ संबंद संपर्क भी अकाउंट को खाली कर देता है इसलिए व्यर्थ को समाप्त करो व्यर्थ संबंद संपर्क भी अकाउंट को खाली कर देता है इसलिए व्यर्थ को समाप्त करो ओम शांति ब्रामनों के लिए मुरली का कितना महत्व है मुरली से क्या-क्या प्राप्ती होती है और इसे कैसे सुनना चाहिए आज के ग्यानमोती में हम मुरली से जुड़े अनेक तथ्यों को जानेंगे इसलिए कोई मिस ना करे